नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Concept Academy के यूट्यूब चैनल पर। और हम डिस्कस कर रहे थे आपका उत्तराखंड वन दरोगा भर्ती परीक्षा 2020-21 के लिए Chemistry रसायन विज्ञान को। अब जो आपका टॉपिक है उसका नाम है Acid Base and Salt, अम्ल क्षार और जो आपके क्या होते हैं लवण। तो इससे रिलेटेड आपको 10 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, इन्हें स्टार्ट करते हैं। चलिए, पहला क्वेश्चन लिखा Acid rain is due to. तो Acid रेन में आपका एक तो सल्फर डाइऑक्साइड होता है, एक आपका क्या होता है एन ओ टू होती है। ये दो चीज़ें आपकी देखने को मिलती है। एक होता है आपका एच एन ओ थ्री की फॉर्म में, एक होता है H two S O four sulphuric जो Acid होता है उस फॉर्म में देखने को मिलता है। मैं दिखा देता हूँ आपको और पढ़ा लेता हूँ। देखो लिखा हुआ है, as sulf, uh, sulfur dioxide and the nitrogen oxide are released into the air, a chemical reaction occurs resulting in acid rain. Uh, mainly जो आपकी Acid रेन आपकी occur होती है वो मेनली देखने को मिलती है जब आपका कई समय बाद आपकी, uh, बारिश नहीं होती है तो एटमॉस्फेयर में आपके क्या होते हैं Acid बनने लग जाते हैं। तो जो पहली रेन होती है, कई कई, uh, बोलते हैं आपका काफ़ी समय बाद जो पहली आपकी बारिश होगी तो उसमें आपकी क्या होती है एसिडिटी होती है। Acid आपके क्या होते हैं मॉलिक्यूल्स ऐसे पाए जाते हैं, जो आपके Acid एलिमेंट्स होते हैं। लिखा हुआ these compounds can rise to the great heights in the atmosphere where they combines and react with the water, oxygen and the other chemicals to produce more acidic contaminants which are known as the acid rain. Sulfur dioxide and the nitrogen oxide are very easy to dissolve in the water. बहुत आसानी से क्या करते हैं आपके वाटर में घुल जाते हैं and can be carried a long distance by the wind. As a result, the two compounds are able to travel long distance and become the part of the rain, sleet, uh, sleet, snow and the fog that we encounter on the certain days. When power, uh, power plants burn fossil fuels like coal to generate the electricity, they emit the bulk of the sulfur, sulfur dioxide and the significant, uh, significant amount of the nitrogen oxide. Furthermore, the automobiles, trucks and the buses emit nitrogen oxide and the sulfur dioxide into the atmosphere. Acid rain is caused by these contaminants, while some rain is naturally acidic why, uh, with a pH value of the around the 5.0. Nature depends on the balance. याद रखना कि आपका जो pH value होती है Acid रेन के लिए वो 5 के आसपास होती है, स्लाइटली एसिडिक होती है, ज़्यादा एसिडिक भी नहीं होती, पर ये खतरनाक होती है किन के लिए, आपका इन्वायरमेंट के लिए, प्लांट्स के लिए क्या होती है आपकी खतरनाक होती है। जैसे इस वाली पिक्चर में देख सकते हैं तो आपके जो जैसे भी जितनी भी आपकी इंडस्ट्रीज हैं तो यहाँ से दो गैसेज आपकी निकल रही है, एक तो सल्फर डाइऑक्साइड निकल रही है और एक निकल रही है नाइट्रोजन ऑक्साइड। अभी क्या करती है कि आपका वाटर मॉलिक्यूल जो होता है आपके, क्योंकि एवोपरेशन के थ्रू वो किस में बदल जाएगी, आपके वाटर वेपर में बदल जाएगी जो आपके वाटर, अ, मॉलिक्यूल्स है, तो उसके साथ ही क्या करते हैं, आसानी से क्या करते थे घुल मिल जाते हैं। अब जब क्या होता है कि कंडेंसेशन प्रोसेस के थ्रू आपका जब बारिश पड़ती है, तो मैंने बताया था बारिश पड़ने वाली कंडीशन को प्रेसिपिटेशन बोला जाता है, तो वो जो आपके, अ, बोल सकते हैं वाटर ड्रॉपलेट्स होते हैं उसमें कंटेंट होता है आपका एक तो एच टू एस ओ फोर का, जैसे मैंने बताया आपका क्या सल्फ्यूरिक Acid का, और एक होता है आपका एच एन ओ थ्री का, ठीक है ना। तो ये थोड़ा दिमाग में रखना। इससे होता है क्या है आपका कि आपकी जो बोल सकते हैं जो आपकी ट्रीज या प्लांट्स वगैरह रहते हैं इन्हें ये क्या कर देते हैं, खत्म कर देते हैं। दिखा हुआ trees killed by the acid rain, इतनी बात समझ में आ गई, ठीक है। इस वाले पिक्चर में भी सेम यही समझा रखा है, ये आपका साइकिल चल रहा है किसका, एस टू ओ का, ये trees killed by the acid rain. तो वही आपका निकलती कौन सी गैसेज, याद रखना गैसेज एन ओ टू और कौन सी एस ओ टू है। जबकि आपके जो मॉलिक्यूल्स निकल के आ रहे हैं, एटम्स निकल के, मॉलिक्यूल्स जो निकल के आ रहे हैं, आपके सब्सटेंसेज जो निकल के आ रहे हैं वो एच एन ओ थ्री और एच टू एस ओ फोर की, एच टू एस ओ फोर की फॉर्म में निकल के आ रहे हैं इन द लिक्विड फॉर्म। बात समझ में आ गई, चलिए आगे चलते हैं, ठीक है आगे चलते हैं। अच्छा एक और होता है आपका आर्टिफिशियल रेन कॉमेट, जब आपकी क्या की जाती है आर्टिफिशियल तौर पे यानी कृत्रिम वर्षा की जाती है, तो उसमें कौन सा आपका ऐसा सब्सटेंस होता है जो आपका देखने को मिलता है, तो उसमें याद रखना आप, आपका होता है सिल्वर आयोडाइड। तो silver iodide is release by a plane और द ग्राउंड बेस्ड जनरेटर। तो ये तो ग्राउंड Base से डाल दिया जाएगा ऊपर की तरफ, या फिर क्या होता है कि जो आपका एरोप्लेन होता है उसके थ्रू आपका सिल्वर आयोडाइड छिड़ा, छिड़का जाता है किन पे, बादलों पे। वो बादल क्या हो जाते हैं फिर कंडेंस हो जाते हैं, भारी हो जाते हैं। उनमें क्या होता है कि जो वाटर, जो आपके वाटर मॉलिक्यूल्स होते हैं वो एक ही जगह इकट्ठा होकर फिर बारिश करना स्टार्ट कर देते हैं। हल्के बादल रहते हैं वो भारी हो जाते हैं। तो silver iodide is release by a plane और द ग्राउंड बेस्ड जनरेटर। फिर क्या होता है second process of silver iodide particles reach the target clouds. ये क्या करते हैं आपके जो आपके टारगेटेड क्लाउड्स हैं उन्हें हिट करते हैं सिल्वर के आयोडाइड्स जो होते हैं आपके। फिर क्या होता है silver iodide aids in the formation of the ice crystal. अब ये सिल्वर आयोडाइड क्या करता है इन क्लाउड्स में, क्योंकि थोड़ा बहुत तो पानी होगा ना, तो ये क्या करता है क्रिस्टल फॉर्मेशन करना स्टार्ट कर देता है आपके क्लाउड्स के अंदर। फिर क्या होता है now too heavy to remain in the air the ice. अब ये क्या होता है कि आपका एयर में इनका बन पाना, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा क्या कैसे हो जाता है, बट डेंस हो जाते हैं, काफ़ी ज़्यादा भारी हो जाते हैं, तो इनवायर बोल सकते हैं एयर में रह पाना इनका काफ़ी ज़्यादा क्या हो जाता है मुश्किल हो जाता है, काफ़ी ज़्यादा हैवी हो जाते हैं। तो the ice crystal then fall, उसके बाद वो फॉल होते हैं upon melting on their way down to the from the rain. तो याद रखना कई बार पूछा जाता है जो आपका आर्टिफिशियल रेन होती है उसमें कौन सी चीज़ आपके एड ऑन की जाती है, तो वो सिल्वर आयोडाइड होता है। और जब आपकी बात की जाएगी कि एसिडिक रेन की बात आती है तो कौन से होते हैं आपके, तो वो होते हैं एन ओ टू, नाइट्रोजन ऑक्साइड और सल्फ्यूरिक, जो आपका कौन सल्फर ऑक्साइड। अब बनाते क्या नाइट्रिक ऑक्साइड को, और दूसरा होता है सल्फ्यूरिक Acid को, नाइट्रिक Acid और सॉरी नाइट्रिक Acid और किसको आपका सल्फ्यूरिक Acid को, इनको छोड़ता है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है in present in the tomato. तो टोमेटो में आपका कौन सा रहता है, तो इस चीज़ को देख लेते हैं। तो टोमेटो में जो आपका मेनली पाया जाता है तो एसिटिक Acid तो आपका विनेगर में होता है। क्या होता है विनेगर में, कई बार पूछा जाता है क्वेश्चन, विनेगर में आपका एसिटिक Acid होता है। तो जो आपका टमाटर होता है उसमें मेनली पाया जाता है ऑक्सैलिक Acid. क्या पाया जाता है, ऑक्सैलिक Acid पाया जाता है। तो लिखा oxalic acid is present in the tomato. अरे यार मैंने क्लिक नहीं मारा, ठीक है, ऑक्सैलिक Acid. टार्ट्रिक भी बता देता हूँ, टार्ट्रिक जैसे इमली वगैरह में पाया जाता है, इमली जो ज़्यादा खट्टी चीज़ें होती हैं, टार्ट्रिक जैसे इमली या फिर अंगूर होते हैं उनमें पाया जाता है। तो oxalic acid is present in the tomato. Tomato are the good source of vitamin C. आप जानते हैं विटामिन सी को क्या बोला जाता है, एस्कॉर्बिक Acid बोला जाता है, एस्कॉर्बिक Acid.
और क्या किस तरीके का विटामिन है ये आपका, तो ये आपका कैसा है, वाटर सॉल्यूबल है, वाटर सॉल्यूबल विटामिन है। अच्छा देख लेते हैं, लिखा हुआ tomato are the good sources of the vitamin C and the potassium, other acid like the citric acid and the ascorbic acid are also present in the tomato. ठीक है, तो टॉर्ट्रिक Acid जो होता है वो आपका टैमरिन में, ग्रेप्स में, मतलब आपका इमली और अंगूर में पाया जाता है। एस्कॉर्बिक Acid की अगर बात की जाएगी, एस्कॉर्बिक मतलब विटामिन सी, तो ऑरेंजेस, लेमन या सिट्रस फ्रूट जो होता है ना, खट्टे फल, उनमें मेनली पाया जाता है। एसिटिक Acid की अगर बात करेंगे तो उसमें विनेगर हो गया, पिकल हो गया, अचार या सिरका, इसमें आपका क्या होता है, एसिटिक Acid पाया जाता है। ये आपने याद रखना है। अब एक चीज़ और बताओ, इसका मतलब ये नहीं कि जो आपका इमली या जो आपके अंगूर है इनमें आपका विटामिन सी नहीं है, विटामिन सी एस्कॉर्बिक Acid इनमें भी होता है, देखो लिखा हुआ है एस्कॉर्बिक Acid भी इनके अंदर क्या होता है, प्रेजेंट होता है। पर मेनली जब पूछा जाता है कि आपका टमाटो में कौन सा Acid होता है तो याद रखना ऑक्सैलिक Acid होता है। ठीक है, टॉर्ट्रिक बोलेगा तो इमली में याद रखना आप लोग, इमली और अंगूर में। चलिए मैच द फॉलोइंग लिखा हुआ है, तो मैलिक Acid बोल रखा है, फिर टॉर्ट्रिक Acid बोल रखा है, फिर सिट्रिक बोल रखा है, फिर ऑक्सैलिक बोल रखा है। चलो अब देखते हैं। तो मैंने टॉर्ट्रिक बोला था, टॉर्ट्रिक का भी बताया था कि आपका किसमें होता है, टैमरिन में होता है, इमली में होता है या फिर ग्रेप्स में होता है, तो बी का तो थ्री आ जाएगा। ठीक है, सिट्रिक Acid जो होता है आपका मेनली जो आपका होता है ये ऑरेंजेस या फिर किसमें होता है, लेमन्स में होता है सिट्रिक Acid. तो ये हो गया आपका टू, तो सी का टू और बी का थ्री, तो सी का टू और सी का टू, तो ये दोनों तो हट गए। अब बच्चे सी का टू और बी का थ्री, तो ये दोनों, इन दोनों में चलो। अब मैलिक Acid एप्पल में होता है कि स्पाइनिच में होता है? अब एक चीज़ आता हूँ, ऑक्सैलिक Acid जैसा मैंने बताया टोमेटो में भी होता है, टोमेटो टोमेटो में भी होता है, और जो आपका स्पाइनिच होते हैं आपके उनमें भी होता है। जो आपके क्या होते हैं, हरी जो सब्जियां होती हैं, ग्रीन लीव्स होती हैं, ग्रीन वेजिटेबल्स, उनमें भी आपका क्या पाया जाता है आपका, ये आपने याद रखना, उनमें भी ऑक्सैलिक Acid पाया जाता है। तो मैलिक Acid किसमें होता है? मैलिक Acid होता है आपका एप्पल में, ये आपने याद रखना, कई बार पूछा जाता है एप्पल में कौन सा Acid पाया जाता है, मैलिक Acid. ऑक्सैलिक Acid आपका ग्रीन लीव्स जो होती है उनमें पाया जाता है, मतलब स्पाइनिच भी उसी में आ जाता है, पालक। ठीक है ना। तो आंसर कौन सा बनेगा अब आपका? आंसर बन जाएगा ए का फोर हो जाएगा, बी का थ्री, सी का टू, डी का वन। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं, तो मैं पढ़ लेता हूँ। देखो acid, and acid is substance which is sour in taste. याद रखना है कि Acid का जो आपका मेनली जो आपके Acid होता है उनका जो स्वाद होता है वो खट्टा होता है। Turns blue litmus paper into the red. याद रखना है कि आपका जो ब्लू लिटमस पेपर होता है उसको क्या कर सकते हैं, रेड कर सकता है। ठीक है, दूसरी बात, अगर रेड लिटमस पेपर है तो उसको ब्लू कर देगा कौन, एसिडिक, आपका बेसिक एनवायरनमेंट, मतलब Base होते हैं वो क्या कर देते हैं, रेड को ब्लू कर सकते हैं। ये आपका चलता है, जब रेड से ब्लू हो तो याद रखना वो कौन सा होता है, Base होता है, Base कर सकता है ऐसा। और अगर उल्टा चलेगा तो मैंने बता दिया, उल्टा चलेगा तो फिर Acid है, ब्लू को रेड में। अच्छा, contains the replace, replaceable hydrogen given the hydrogen ion. याद रखना ये एच पॉजिटिव आयन देते हैं एक्वा सॉल्यूशन में। कैन डोनेट अ प्रोटॉन, ये क्या करते हैं, प्रोटॉन को डोनेट करते हैं और एक्सेप्ट करते हैं किसको, इलेक्ट्रॉन को।
डोनेट करते हैं किसको, प्रोटॉन को, डोनर होते हैं आपके, प्रोटॉन डोनर होते हैं कौन, Acid, और एक्सेप्ट करते हैं, रिसीव करते हैं किसको, इलेक्ट्रॉन्स को। ऑक्सैलिक Acid की अगर बात करें तो it is found in the tomato and the spinach. These include the green leafy vegetables, बस समझ में आ गया होगा, fruits, cocoa, nuts and the seeds. It is also an excellent source of the folic acid, potassium, magnesium and the vitamin K, carotenes and vitamin C and the uh, and the lutein which is important for the healthy eyes. Malic acid की अगर बात करें तो ये आपका एप्पल्स में प्रेजेंट होता है। Malic is the form of the Latin word, ये कहाँ से आया, मैलिक जो वर्ड आया ये लैटिन वर्ड है मैलम से आया है, which is use for the apple. It is, अब ये लैटिन वर्ड में जो आपका एप्पल का नाम है वो मैलम है, ठीक है ना, यहीं से आता है आपका malic acid. It is also found in the watermelon and the cherries. Tartaric acid की अगर बात करें, टॉर्टरिक मैंने अभी बताया था, या तो टैमरिन बता बोल दो, इमली या फिर ग्रेप्स जो आपका अंगूर है। It is also found in the cherries, papaya, peach, pear, pineapple, strawberries and the mango. Citric acid की बात करेंगे तो मेनली क्या होता है, आपके जो सिट्रस फ्रूट होते हैं ना उनमें पाया जाता है, खट्टे फल होते हैं, जैसे आपका नींबू हो गया, लेमन हो गया और ऑरेंजेस हो गया। अब यहाँ पे देखो दो तरीके के टेस्ट होते हैं। अगर ब्लू लिटमस पेपर को, ब्लू लिटमस पेपर है, अब तुम बोलोगे, आप लोग बोलोगे कि ब्लू लिटमस पेपर है, अगर Acid में डुबाया जाता है तब तो रेड हो जाता है, पर अगर वो Base में डुबाया जाए तब क्या होगा, तब वो अनचेंज रहेगा। तब याद रखना जो ब्लू लिटमस पेपर होता है, याद रखना ब्लू लिटमस पेपर जो होता है वो अगर आपका ब्लू ही रहा तो वो Base सॉल्यूशन में डाला हुआ है फिर, और अगर वो रेड हुआ तो वो Acid है, Acid, Acid सॉल्यूशन में डाला गया है। उसी तरीके से अगर रेड आपका लिटमस पेपर है तो अगर वो रेड रहता है तो इसका मतलब वो Acid सॉल्यूशन या Acid इन्वायरमेंट में, और अगर वो ब्लू हो जाता है तो फिर कैसा है आपका, आ, बोल सकते हैं ब्लू होने पर वो कैसा है, Base है। बस इतना याद रखना है। अब यहाँ पे देख लीजिए आपका रेड है वो किसमें बदल जा रहा है, ब्लू में बदल जा रहा है, तो ये Base में होता है, इतना आपने याद रखना है। अब एसिडिक इन्वायरमेंट अगर पीएच वैल्यू के हिसाब से देखा जाए ना तो पीएच क्या होता है कि आपका पीएच जब सेवन होता है वो न्यूट्रल होता है आपका, और जब जीरो की तरफ जाते हैं तो आपका जो एसिडिटी होने लग जाती है वो इंक्रीज होने लग जाती है। इस तरफ जाने पे आपकी एसिडिटी क्या होने लग जाती है, इंक्रीज होने लग जाती है, जबकि सात से चौदह की तरफ जाने पे आपकी बेसिसिटी इंक्रीज होने लग जाती है। जैसे कुछ एसिड्स होते हैं तो Acid का जो स्वाद होता है वो सोर होता है, सोर, सोर मतलब होता है आपका कैसा, खट्टा। और अगर बेसिस की बात करें उनका स्वाद जो होता है बिटर होता है, मतलब कैसा होता है, कड़वा होता है। बात समझ में, जैसे आपकी चाय है तो चाय मेनली अगर देखेंगे अगर आप उसमें क्या नहीं मिलाएंगे, चीनी नहीं मिलाएंगे तो आपका जो स्वाद होगा वो थोड़ा सा कड़वा कड़वा फील होगा। अच्छा, जैसे फ्रूट्स होते हैं आपके तो वो कैसे होते हैं, खट्टे होते हैं मेनली। अच्छा, react with some metals to give the hydrogen gas, तो ये क्या देते हैं आपके, हाइड्रोजन गैस देते हैं। ये होते हैं काफ़ी ज़्यादा स्लिपरी, जैसे आपके साबुन होते हैं ये भी आपके क्या होते हैं, आ, Base होते हैं, Base जैसे पोटेशियम और जो सोडियम आयंस होते हैं ये भी किस फॉर्म में होते हैं, Base फॉर्म में होते हैं। कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी इन सॉल्यूशन, याद रखना सॉल्यूशन में जाने पे क्या करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी को देते हैं। Dissolve fat and the oils, ठीक है।
अच्छा, अब पढ़ लेते हैं कुछ चीज़ें, जैसे लिखा हुआ बेसिक, अगर बेसिस देखा जाएगा तो क्या लिखा हुआ है देखो, तो लिखा होता है an acid is a substance that produce hydrogen ion as the only positive ion when mixed with water. Water के साथ मिक्स करने पे ही आपका हाइड्रोजन आयन देते हैं, कौन से आपके, आपके जो Acid होते हैं। वहीं अगर Base की बात करूँ तो वाटर के साथ मिक्स करने पे ये हाइड्रोक्सिल आयन देते हैं, ओ एच नेगेटिव आयन देते हैं। फिर नेक्स्ट लिखा हुआ है an acid is species that can release donate a proton. याद रखना ये डोनेट करते हैं आपका प्रोटॉन को दूसरों को, और जबकि ये आपका रिसीव करते हैं प्रोटॉन्स को, जो आपके कौन होते हैं, Base होते हैं, ये एक्सेप्ट करते हैं। अच्छा, वहीं अगर मैं बात करूँ इलेक्ट्रॉन्स की तो Acid इलेक्ट्रॉन्स को क्या कर देते हैं, एक्सेप्ट करते हैं, डोनेट तो करते हैं प्रोटॉन को, याद रखना ये डोनेट तो करते हैं प्रोटॉन्स को, पर जो आपका इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उसे एक्सेप्ट करते हैं। यहाँ उल्टा चलता है, यहाँ पे ये डोनेट कर देते हैं इलेक्ट्रॉन्स को। बात समझ में आ गई, ठीक है। वैसे पॉजिटिव और नेगेटिव से पता लग जाता है, जैसे नेगेटिव जो होते हैं ना, नेगेटिव आयंस होते हैं, जब आपका नेगेटिव चार्ज लगता है तो उसका मतलब क्या है वो कि इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है आपका, आपका ले रहा है इलेक्ट्रॉन के, सॉरी जो आपका क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन को क्या कर रहा है, ले रहा है, ये आपने याद रखना है। उसके पास मैंने क्या बोल दिया, नेगेटिव जो होता है ना आपका, ठीक है, पॉजिटिव आयंस, अच्छा ले, अच्छा अच्छा ये तो आपका क्या होता है, प्रोड्यूस करते हैं ना ओ एच नेगेटिव, ठीक है, ओ एच नेगेटिव प्रोड्यूस करता है, ओ एच नेगेटिव खुद नहीं है और ओ एच नेगेटिव प्रोड्यूस करता है, तो नेगेटिव को लेता है। नेगेटिव को लेने का मतलब है कि इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, दूसरे से मतलब दिलवाएगा, तो ये क्या करेगा आपका डोनेट करवाएगा, ठीक है ना। तो डोनेट करते हैं इलेक्ट्रॉन्स को, ये आपने याद रखना, ये क्या करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं, उल्टा चलता है, मतलब प्रोटॉन को डोनेट करता है ये, और ये प्रोटॉन को डोनेट आपका रिसीव करता है, एक्सेप्ट करता है। ये इलेक्ट्रॉन को क्या करता है, एक्सेप्ट करता है, ये डोनेट कर देता है। नेक्स्ट देखते हैं स्ट्रेंथ देखते हैं, तो the strength of the acid is based on the concentration of the hydrogen ion. ये किस पे डिपेंड करता है, आपका हाइड्रोजन आयन पे करता है, कॉन्सेंट्रेशन फॉर्म में आपका ज़्यादा होता है। अच्छा, अगर देखा जाएगा तो Base की अगर देखी जाएगी तो कॉन्सेंट्रेटेड होता है जो आपका हाइड्रोक्सिल आयन होता है। अच्छा, फिजिकल नेचर देख लेते हैं, Acid जो होते हैं वो कोरेसिव होते हैं नेचर में, और ये थोड़ा सा कैसे होता है, कोरेसिव मतलब खुरदुरे, और Base जो होते हैं वो स्लिपरी होते हैं आपके, कैसे मुलायम होते हैं, स्लिपरी होते हैं, हाथ से फिसलते हैं। अच्छा, फिजिकल स्टेट देखते हैं, acid acid exist in the solid liquid in the gas based on the temperature, ठीक है। Acid तीन फॉर्म में हो सकते हैं, सॉलिड में भी हो सकते हैं, लिक्विड में भी हो सकते हैं, गैस में भी हो सकते हैं, ये टेम्परेचर पर डिपेंड करेगा। बेसिस यूजली जो होते हैं आपके सॉलिड स्टेट में होते हैं, आ, केवल अमोनिया को छोड़ के, अमोनिया अपवाद है, ये किस फॉर्म में होता है आपका, गैस फॉर्म में होता है। नेक्स्ट चलते हैं टेस्ट देखेंगे तो Acid का जो स्वाद होता है वो कैसा होता है, खट्टा होता है, साउर होता है, और बेसिस का जो होता है वो बिटर होता है, कड़वा होता है। डिसएसोसिएशन की बात करेंगे तो acid release the hydrogen ions, तो ये रिलीज करता है किसको, एच पॉजिटिव आयंस को, ताकि वो डिजोल्व हो सके किसमें, वाटर में, जबकि Base जो होते हैं वो हाइड्रोक्सिल आयन को क्या करते हैं आपका रिलीज करते हैं ताकि वो डिजोल्व हो सके वाटर में। अच्छा, आगे चलते हैं, the dissociation constant of a strong acid is minus two. याद रखना कि अगर इसका कांस्टेंट देखा जाएगा डिसएसोसिएशन का वो माइनस टू है, जबकि इनका देखा जाएगा तो ये आपका ट्वेल्व पे जाते हैं। अच्छा, पीएच वैल्यू अगर देखेंगे तो सात से अगर पीछे की तरफ जाए एक तक तो आपको देखने को मिलता है क्या, एसिडिक इन्वायरमेंट, और अगर सात से ऊपर की तरफ जाए चौदह की तरफ तो ये आपका बेसिक इन्वायरमेंट देखने को मिलता है।
अच्छा, लिटमस पेपर के साथ अगर आप टेस्ट करेंगे तो आपका जो ब्लू लिटमस पेपर है वो रेड टर्न हो जाएगा और यहाँ पर आपका रेड लिटमस पेपर आपका ब्लू टर्न हो जाएगा। अच्छा, फिर आता है फिनोफ फिनोफ्थेलिन की अगर साथ इसका देखें तो आपका याद रखना कि Acid जो होते हैं वो क्या करते हैं, जैसे क्या होते हैं आपके फिनोफ्थेलिन के साथ इनका रिएक्शन करवाया जाता है, ये कलरलेस हो जाते हैं, रंग नहीं देते, जबकि फिनोफ्थेलिन के साथ जो आपके क्या होते हैं Base होते हैं वो पिंक कलर प्रोड्यूस करते हैं। कौन सा कलर प्रोड्यूस करते हैं? पिंक। अच्छा, मैथिल ऑरेंजेस के साथ अगर देखा जाएगा तो मैथिल ऑरेंजेस के साथ आपका जो बोल सकते हैं Acid होते हैं वो रेड कलर दे देते हैं, जबकि मैथिल ऑरेंजेस के साथ आपके जो Base होते हैं वो कलर देते हैं आपको कौन सा, ऑरेंज। तो ये आपने याद रखना है। जैसे फिनोफ्थेलिन के साथ पूछा जा सकता है ये कलरलेस है, ये आपका पिंक है। मैथिल ऑरेंजेस के साथ पूछा जाता है तो ये रेड है, ये कैसा आपका ऑरेंज है, तो ये आपने याद करना है। नेक्स्ट लिखा हुआ है टेस्ट विद द यूनिवर्सल इंडिकेटर, तो लिखा हुआ है in the universal indicator yellow and the red colour indicates acidic solution. याद रखना कि अगर येलो और रेड कलर आते हैं तो ये एसिडिक सॉल्यूशन को दिखाते हैं, ब्लू और वायलेट कलर आते हैं तो ये आपका बेसिक सॉल्यूशन को दिखाते हैं। मेटल्स के साथ रिएक्शन देखते हैं तो आपका acid react with the metal to give the H two gas, hydrogen gas आपका प्रोड्यूस करते हैं मेटल्स के साथ रिएक्ट करने पर। और एक चीज याद रखना यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट है कि Base आपके रिएक्ट ही नहीं करते किसके साथ, मेटल्स के साथ। एग्जाम्पल की अगर बात करें तो हाइड्रोक्लोरिक Acid हो गया, सल्फ्यूरिक Acid हो गया आपका, नाइट्रिक Acid हो गया आपका एच एन ओ थ्री। जैसे मैंने अभी बताया था ना कि जो आपका Acid रेन होती है, Acid रेन में आपका क्या होता है एच टू एस ओ फोर होता है और जो आपका क्या एच एन ओ थ्री आपका बनता है, मतलब नाइट्रिक Acid बनता है, ये आपने याद रखना है। बनता किससे, तो एस ओ टू से और एन ओ टू से, सल्फर ऑक्साइड, ठीक है ना, सल्फर ऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड से बनता है। ऑक्सैलिक Acid की बात करें C two H four O F O four, boric acid के S three B O three, acetic acid हो गया आपका, कार्बोनिक Acid हो गया, एल्यूमिनियम क्लोराइड हो गया, ये सारे के सारे आपके क्या है, Acid है। अच्छा, वहीं सोडियम हाइड्रोक्साइड की बात करूंगा, N O H, potassium hydroxide K O H, calcium oxide C O, magnesium hydroxide हो गया एम जी ओ एच का whole twice, ammonium hydroxide N H four O H, pyridine ये आपका C five H five N होता है, और हिस्टिडाइन होता है आपका C six H nine N three O two, और अमोनिया होती है एन एच थ्री। ये आपकी किस फॉर्म में होती है, गैस फॉर्म में, बाकी सारे सॉलिड फॉर्म में आपको देखने को मिलते हैं, जबकि आपके Acid होते हैं वो तीनों फॉर्म में आपका देखने को मिल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है what kind of the salt is obtained from the reaction of a weak acid and the strong base. तो याद रखना कि अगर Acid एंड Base से आप करेंगे तो बनेगा Salt ही, और अगर स्ट्रॉन्ग Base है तो वो एल्कलाइन दिखाएगा। किसको दिखाएगा, एल्कलाइन को दिखाएगा। Base को आपका एल्किल सॉल्यूशन भी बोला जाता है, तो एल्कलाइन बना जाएगा। Acid सॉल्यूशन तब होगा जब आपका स्ट्रॉन्ग Acid होगा और वीक आपका Base होगा। न्यूट्रल तब होगा जब दोनों स्ट्रॉन्ग होंगे। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, तो एल एसिडिक Salt आपका तब बनेगा जब आपका strong acid plus weak base देखने को मिलेगा। एल्कलाइन की बात करें तो यहाँ पे वीक Base होता है, वीक सॉरी वीक Acid होता है, और यहाँ पे होता है स्ट्रॉन्ग Base. जो न्यूट्रल Salt होता है उसमें स्ट्रॉन्ग होते हैं दोनों ही, strong acid plus strong base. चलो तो देखो क्या लिखा हुआ है, अच्छा डबल Salt में लिखा है, डबल Salt में क्या होता है, टू सॉल्ट्स होते हैं, Salt प्लस Salt होता है, Salt प्लस Salt. चलिए पढ़ लेते हैं। देखो लिखा एल्कलाइन Salt अगर बात की जाए, these are formed by the incomplete neutralization based, neutralization based. अब न्यूट्रलाइजेशन इक्वेशन रिएक्शन मैंने पिछले न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन अभी पढ़ाया नहीं है ना, टाइप्स ऑफ रिएक्शन नहीं पढ़ाया ना। हाँ, न्यूट्रलाइजेशन बताओ क्या होता है, न्यूट्रलाइजेशन होता है जैसा आपका कोई भी Acid है, अगर उसको साथ आप किसके साथ करें, Base के साथ मिलाएं तो आपका प्रोड्यूस होता है क्या, Salt. क्या होता है, प्रोड्यूस होता है आपका Salt, ये आपने याद रखना है। तो लिखा हुआ these salts still contain one or more hydroxyl group in their molecules. अगर अब देखो सिंपल सी बात है, अगर स्ट्रॉन्ग आपके एल्कलाइन मेटल्स होंगे, मतलब आपके जो कौन से होंगे, Base होंगे वहां पर होंगे, तो उनके पास हाइड्रोक्सिल ग्रुप क्या होगा, ज़्यादा मात्रा में होगा। Its aqueous solution turn red litmus blue. अब वो क्या करेगा आपका, हालांकि वो आपका Salt में बदल गया है, फिर भी वो क्या करेगा, क्योंकि एल्कलाइन मेटल उसमें ज़्यादा, तब भी वो क्या करेगा, रेड को ब्लू में चेंज करने की कोशिश करेगा। तो वो है सी ओ सी ओ थ्री या जेड एन ओ एच का आ, बोल सकते हैं, Z N O H C L. तो ये इसके एग्जाम्पल आ जाते हैं। एसिडिक Salt के बाद these are formed in the incomplete neutralization, ये भी आपका न्यूट्रलाइजेशन प्रोसेस के थ्रू देखने को मिलता है। These salt still contain one or more replaceable hydrogen groups in their molecules. वही मैंने बताया कि स्ट्रॉन्ग क्या होता है आपका यहाँ पे Acid देखने को मिलता है। एक्वा सॉल्यूशन में जो होता है, जो ब्लू आपका लिटमस पेपर होता है और रेड में बदल जाता है, जैसे Z N C L two, H G C L two, F E two S O four का whole thrice, H G S O four. Natural अगर न्यूट्रल Salt की अगर बात करें, obtain reaction of the strong acid and the strong base, it liquid aqueous solution has no effect. अब देखो लिटमस पेपर में जैसे न्यूट्रल आएगा ना तो कोई आपका इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा, जैसे K C L N A C L आ जाता है आपका, ठीक है ना। जैसे Acid जैसे देखते हैं ना, एच सी एल देखते हैं और एक एन ए ओ एच देख लेते हैं Base में, तो ये एन ए सी एल को क्या कर देता है आपका, निकाल देता है, और साथ में आपका वाटर भी क्या कर देता है, निकाल देता है। ये होती है आपकी कौन सी neutralization equation, acid plus base या Acid Base इक्वेशन भी बोलते हैं। Salt प्लस वाटर निकल, एन ए सी एल निकल जाता है और आपका एच टू मॉलिक्यूल बाहर निकल जाता है, वाटर आपका बाहर निकल जाता है। डबल Salt की अगर बात है, it is a mixture of the two salt and exist only in a solid state. याद रखना केवल सॉलिड स्टेट में होता है, जैसे पोटास एलम और बोर Salt, मोहर Salt आ गया आपका। अच्छा नेक्स्ट आता है acid reacts with the metal to form the salt and liberates the gas. Acid react with the metal to form the salt, form the solid salt and the liberate the gases. तो ये जो आपका गैसेस में बदलता है ना, Acid रिएक्ट करता है, ये करता है आपका कार्बन डाइऑक्साइड के साथ, कार्बन डाइऑक्साइड गैस को क्या निकाल देता है आपका, बाहर निकालता है। तो लिखा हुआ है, ओ सॉरी मैंने गड़बड़ कर दिया, Acid प्लस मेटल ना, अच्छा hydrogen, hydrogen sorry hydrogen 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 gas को बाहर निकालता है। Acid react with the metal to form the salt and liberate the hydrogen gas, ठीक है। मेटल के साथ जब रिएक्ट करता है आपका तो क्या निकाल देता है आपका, Salt के साथ क्या निकाल देता है आपका, हाइड्रोजन गैस को बाहर निकाल देता है। चलो देख लेते हैं, देखो Acid प्लस मेटल ये Salt और हाइड्रोजन गैस को बाहर निकाल देता है, जैसे Mg और हाइड्रो हाइड्रोक्लोरिक Acid, जैसे Mg की आपकी मेटल है और हाइड्रोक्लोरिक Acid के साथ, तो वो आपका क्या M G C L two बना देगा, ये मेटल Salt है और हाइड्रोजन गैस को मुक्त कर देगा। जैसे एम जी प्लस यहाँ पे लिख देता हूँ एच सी एल, तो M G C L two को बाहर निकाल देगा और हाइड्रोजन गैस को भी बाहर निकाल देगा। बस बैलेंस करना है। आप देखो यहाँ पे सी एल टू दो है तो यहाँ पे मैं two H two H C L कर देता हूँ, बस हो गया ये बैलेंस, और क्या है। तो ये क्या बना दिया इसने, देखो एम जी हो गया, ये मैग्नीशियम हो गया आपका, ये आपका मेटल है, ये आपका हाइड्रोक्लोरिक Acid है, ये आपका M G C L two, ये मेटल Salt बन गई, और ये आपका क्या है एस टू है, हाइड्रोजन इसने बाहर निकाल दी। अब देखो पढ़ लेते हैं, तो it has the atomic number one and mass number of mass number is one. It अच्छा याद रखना कि न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन काउंट कितना होता है, न्यूट्रॉन जीरो होता है इसमें हाइड्रोजन में। It has the simplest atomic structure among the all the elements around us in the nature. It is the first element in the periodic table. It resemble alkali metal as well as the halogens in the some properties. तो ये दोनों तरीके की आपकी प्रॉपर्टी शो करता है हाइड्रोजन, एल्कली मेटल्स की भी करता है और हैलोजेंस की भी करता है। कार्बन डाइऑक्साइड की अगर बात करें, it is a non metal that atomic number is six and the mass number is twelve. Due to the property of the catenations, self linking of the atoms through the covalent bond, carbon is able to exist in the allotropic form. Allotropes of the carbon, तो आपके जैसे डायमंड आ जाता है, ग्रेफाइट आ जाता है, फ्लोरीन आ जाता है आपका। आ, तो लिखा हुआ है diamond the hardest substance on the earth, ये आपने याद रखना है, पेपर में पूछा जाता है। ग्रेफाइट की बात की जाएगी तो हेक्सागोनल स्ट्रक्चर देखने को मिलता है इसका। फ्लोरीन की बात करें तो only a pure form of the carbon and has a shape like the soccer ball, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट आता है ऑक्सीजन की, its atomic number is eight and its mass number is sixteen. It is the most abundant of the all the element on the earth. It is the paramagnetic. अभी याद रखना ये किसमें होता है आपका, लिथोस्फीयर में होता है। ऑक्सीजन सबसे ज़्यादा मात्रा में आपकी सतह पर पाई जाती है। एटमॉस्फेयर में बात करेंगे तब नाइट्रोजन है। तो it is a paramagnetic in the nature. Paramagnetic मतलब समझते हैं ना, देखो तीन तरीके के होते हैं, डायमैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिक और आपके होते हैं फेरोमैग्नेटिक। तो जो आपके पैरामैग्नेटिक होते हैं ये अनुचुंबकत्व को शो करते हैं, ठीक है ना। थोड़ा बहुत क्या करते हैं, किसी चीज़ को अट्रैक्ट करते हैं अपने तरफ। जो आपका मेटा, मेटल होते हैं या जो मैग्नेट होते हैं उनको थोड़ा क्या करते हैं, थोड़ा बहुत अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेते हैं। और ओजोन जो होता है इसका एलोट्रॉप फॉर्म है ओ थ्री। नाइट्रोजन की अगर बात करें सेवन होता है एटॉमिक नंबर, मास होता है फोर्टीन। और इनर्ट होती है, याद रखना मैंने बताया था कि एक्चुअल में आपकी नाइट्रोजन इनर्ट गैस नहीं है, पर ये इनर्ट की तरफ बिहेव करती है आपका लो टेम्परेचर में, खासकर रूम टेम्परेचर में इनर्ट हो जाती है। नाइट्रोजन जो कंप्राइज करती है वो सेवेंटी एट परसेंट होती है, याद रखना वॉल्यूम में, एटमॉस्फेयर में seventy eight percent, twenty one percent के आसपास ऑक्सीजन होती है आपकी। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Next question, when the lime juice is dropped on the baking soda bricks effervescence effervescence takes place because the gas evolve in. तो ये जो आपका लाइम जूस है ना, तो ये कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकाल देता है। आ, ये यहाँ पे क्या है, नींबू के रस को बेकिंग सोडा पर जब गिराया जाता है तो तेज उबाल आता है, और तेज उबाल आने से कौन सी गैस बाहर निकलती है, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है ना। हाइड्रोजन कब निकलती है, मेटल, जब Acid प्लस आपका क्या होता है मेटल, और ये मेटल Salt बना देते हैं, और हाइड्रोजन को क्या कर देते हैं, मुक्त कर देते हैं, ठीक है। ये पर यहाँ पे क्या आपका नींबू का रस, जैसा आपका कोई भी नींबू का रस है तो उसमें क्या आपका सिट्रस होता है, सिट्रिक Acid होता है, तो बेकिंग सोडा के साथ अगर मिलाया जाता है तो वो क्या करेगा, एक उबाल मारेगा, तो वो कौन करता है, कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकाल देता है। तो लिखा हुआ है carbon dioxide, it is a non metal whose atomic number is 6, mass number is 12. Due to the property of the cation self linking of the atoms through the covalent bond, carbon is able to exist in the allotropic form. Diamond, graphite और फ्लोरेसेंट, मैंने तो फ्लोरिन, मैंने तीनों बता दिया आपको। हाइड्रोजन की अगर बात, it has the atomic number of the 1, ये सारा बता दिया था। ऑक्सीजन की भी बात कर ली थी। चलिए नेक्स्ट चलते हैं फिर। अच्छा, when the blue litmus was added in the unknown liquid in a test tube, it turn red. तो अब सिंपल सी बात है, ब्लू जब आपका रेड में टर्न होता है, ब्लू लिटमस पेपर अगर रेड में टर्न हो रहा है तो ये कब होता है आपका, जब Acid इन्वायरमेंट है। रेड आपका किस में हो रहा है, ब्लू में, तब आपका कैसा है, Base इन्वायरमेंट है। ब्लू लिटमस पेपर ब्लू ही रह रहा है, ब्लू अगर ब्लू ही रह रहा है तब Base ही है, और रेड अगर रेड ही रह रहा है तब Acid ही है, तब चेंज नहीं देखने को मिलता। तो आंसर बन जाएगा रेड में चेंज हो रहा है तो ये एक Acid है। चलो देख लेते हैं Acid. तो acid are substance that have a sour taste बता दिया था, have one or more replaceable hydrogen atom and turn blue litmus and methyl oranges to the red. Hydrochloric acid, nitric acid और सल्फ्यूरिक Acid इसके एग्जांपल। लिटमस पेपर की अगर बात करें, litmus it is the indicator that show a colour change in the solution as the pH of the solution changes. It it is used to identify the whether a solution is acidic, basic और न्यूट्रल। न्यूट्रल में क्या होता है आपका, चेंज नहीं होता कलर, ये आपने याद रखना है। इट अच्छा water, it is a vital for the all the all known form of the life even though it provide no calories of the organic nutrients. It chemical formula S two. pH अगर देखा जाएगा प्योर वाटर का 7 होता है, न्यूट्रल होता है। एल्कली मतलब होता है आपका कौन सा Acid, तो सॉरी Base, Base Base और alkali turns red litmus to blue, methyl orange to yellow. याद रखना कि जब मैंने तो एक चीज बताया था कि जो आपका मैथिल ऑरेंजेस को अगर रेड में चेंज कर देता है तो Acid ही होता है, पर मैथिल ऑरेंजेस को जो, अगर जो आपका किस में चेंज कर देगा, मैथिल ऑरेंजेस को अगर वो येलो में चेंज कर रहा है तब वो एल्कली आपका एल्कली होता है, Base होता है। अभी बताया था थोड़ी देर पहले, ठीक है। And have a bitter taste, the solution are soapy to touch, मतलब जैसे आपका साबुन होता है ना स्लिपरी होता है, वैसे पोटेशियम हाइड्रोक्साइड होता है, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड ही होते हैं। सैलिनिटी की अगर बात करें, सलाइन की बात करें, saline of the salt that are composed obtained by the reaction of the acid and the base reaction, जिसे बोला है such reaction are called the neutralization reaction. याद रखना न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन में क्या होता है कि आपका Acid प्लस Base सलाइन आपका Salt को बनाता है और वाटर को रिलीज कर देता है। तो सोडियम क्लोराइड, पोटेशियम, पोटास एलम इसके एग्जाम्पल आ जाते हैं। तो यहाँ पर देख लेते हैं, देखो अगर ये आपका देखो दो तरीके के लिटमस पेपर होते हैं, एक ब्लू लिटमस पेपर होता है, एक रेड लिटमस पेपर होता है। अब पहली चीज है, अगर कोई रेड लिटमस पेपर है, अगर अब देखो रेड अगर Acid के साथ उसका टेस्ट करेंगे तो चेंज नहीं आएगा, पर अगर एल्कली के साथ करोगे तो ब्लू हो जाएगा। वहीं ब्लू लिटमस पेपर को अगर आप Acid के साथ करोगे तो ब्लू रेड हो जाता है, पर ब्लू को अगर एल्कली में सॉल्यूशन में डालोगे तो फिर कोई चेंज देखने को नहीं मिलेगा। तो ये आपने याद रखना है।
नेक्स्ट चलते हैं, the soil having the pH less than the 6.4। अब देखो 6.5 है, सात पे आपका न्यूट्रल होता है, इस तरफ चलेंगे तो इस तरफ एसिडिटी बढ़ती जाती है, सात से एक की तरफ जाते हैं, सात से जीरो की तरफ मान लो, और सात से क्या चौदह की तरफ जाते हैं तो आपकी बेसिसिटी बढ़ने लग जाती है। अब आप मुझे एक चीज़ बताओ कि अगर वो सात से 6.5 में जा रहा है तो स्लाइटली एसिडिक नहीं हो जाएगा, पर यहाँ पे देखो स्लाइटली तो लिखा नहीं कुछ, तो यहाँ पे एसिडिक ही बोल देंगे सीधे। न्यूट्रल सात पे होता है, ऐसे आपका बेसिसिटी जो देखने को मिलती है, एल्कलाइन जो देखने को मिलता है वो कहाँ देखने को मिलता है आपका सात के बाद। तो देखो लिखा, a pH scale is a tool of the measuring the acid and the bases. The scale ranges from 0 to 14. Litmus paper an indicator used to tell if a substance, uh, is, is, uh, an acid or the base. तो Acid में होता है रेड हो जाता है, ब्लू रेड हो जाता है, Base में आपका रेड ब्लू हो जाता है। प्योर वाटर पीएच वेरी, uh, पीएच जो होती है वो लगभग 7, uh, के आसपास होती है, और ये रूम टेम्परेचर लगभग 25 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास होती है। Solution with the pH less than the 7, अगर 7 से कम है तो एसिडिक हो जाता है, 7 से ज़्यादा तो बेसिक हो जाता है। जैसे प्योर वाटर का आता है 7 है, ह्यूमन ब्लड का जो होता है लगभग seven point two, seven point three, seven point four के आसपास, मेनली आप ऐसे भी याद कर सकते हो 7.4, पर वो रेंज करता है आपका 7.35 टू 7.45। मतलब जो हमारा ब्लड होता है, ह्यूमन ब्लड होता है, स्लाइटली क्या होता है आपका बेसिक होता है। सी वाटर की अगर बात करें तो वो भी आपका बेसिक होता है, 7.5 टू 8.4 होता है। अमोनिया की बात करें ये भी आपका बेसिक है, स्ट्रॉन्ग बेसिक है अमोनिया, याद रखना 10.6 टू 11.6 के आसपास है। मिल्क भी आपका क्या होता है, स्लाइटली एसिडिक होता है, 6.5 टू six seven, six point seven. Normal rain की अगर बात करें 5.6 टू 6, ये भी स्लाइटली एसिडिक होती है। Acid रेन लगभग 2 से 5.6 के आसपास होती है जब Acid उसमें मिल जाते हैं। जब मैंने बताया था क्या नाइट्रोजन ऑक्साइड और सल्फर ऑक्साइड, ये दो चीज़ होती है। तो रेन में आपका दो चीज़ें पाई जाती हैं, एक तो सल्फ्यूरिक Acid पाया जाता है एच टू एस ओ फोर, और एक पाया जाता है आपका H N O three nitric acid. चलिए आगे चलते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं, ये तो मैंने बता दिया था आपको। यहाँ पर देख सकते हैं साथ में आपका क्या होता है, वाटर होता है, और इस तरफ चलेंगे तो blood, baking soda, milk of magnesia, ammonia, soap, bleach, drain और क्लीनर, इस तरह पे आ जाती है। इस तरफ आपकी बेसिसिटी बढ़ती है, और इस तरफ जाने पे जैसे आपका मिल्क, कॉफ़ी, वाइन, विनेगर हो गया, लेमन हो गया, स्टमक हो गया, स्टमक Acid और एच सी एल हो गया आपका। तो इस तरफ जाने पे क्या आपकी बेसिसिटी बढ़ती है, नो सॉरी एसिडिटी बढ़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, which is the main acidic component part of the vinegar. तो विनेगर में जो आपका होता है वो होता है एसिटिक Acid. कौन सा होता है? एसिटिक Acid. विनेगर होता है 10% के आसपास होता है ये मेनली आपका। तो लिखा हुआ है vinegar is the sour liquid that is made by the fermentation of the numerous dilute alcoholic liquid into the liquid containing acetic acid. Vinegar can be made from the any liquid that is capable of the being the converted into the alcohol in a two-step process. The fruit juice or the other liquid contains the sugar. याद रखना फ्रूट जूस में क्या होता है आपका शुगर होता है, which is converted into the alcohol and the carbon dioxide gas by the action of the yeast enzyme. The alcohol thus form, uh, formed combines with the atmospheric oxygen by the action of the, uh, Acetobacter bacteria, formic acid, uh, acetic acid and the water. The more aged the vinegar, याद रखना विनेगर जितना ज़्यादा पुराना होता है उसके जो फ्लेवर होते हैं उतने ज़्यादा डीप होते हैं। आपका जो अल्कोहल होता है उसके साथ भी जितनी दारू क्या होती है पुरानी होती है उतने ज़्यादा उसके फ्लेवर क्या होता है इनरिच्ड होते हैं। तो ये आपने याद रखना है। फर्मेंटेशन प्रोसेस जो होती है वो एनारोबिक कंडीशन होती है, याद रखना फर्मेंटेशन एनारोबिक।
एनरोबिक कंडीशन होती है। तो अगर उससे एक लैक्टिक Acid बन जाए ना, लैक्टिक Acid, तो लैक्टिक Acid अगर फॉर्म फॉर्म्ड होता है तो ये आपका किन में होता है, ये एनिमल्स में होता है, मतलब ये इसमें ह्यूमंस भी आ जाते हैं। और वहीं अगर इससे क्या बन रहा है आपका अल्कोहल प्रोड्यूस हो रहा है, तो वो होता है आपका किसमें, ईस्ट। याद रखना कौन सा ईस्ट, यहाँ पे लिखा हुआ है ईस्ट एंजाइम, तो ये थोड़ा दिमाग में रखना। टाइप्स देखें, there are the many types of the vinegar which include the apple cider, balsamic, champagne, distilled white, uh, malt, rice, sherry and the red and the white wine vinegar among others. अच्छा, यूजेस लिखा हुआ because of the its acidic acid content and the low pH, vinegar used as the preservative. किसकी तरह यूज करते हैं, प्रिजर्वेटिव तरह यूज करते हैं। आपने देखोगे सिरका होता है ना, सिरके के पानी में आपका देखोगे आपने प्याज पूज वगैरह डाले हुए रहते हैं, तो क्या करता है, प्रिजर्व करता है। For both the domestic use and the food industry दोनों में यूज होता है। It is use for the preservation और the pickling of a wide variety of the foods such as vegetables, meat, fish uh, products and the spiced fruits. Uh, floral Floral uh, vinegar is an easy way to preserve the vibrant flavors and the aromas of the edible flowers. Vinegar adds the acidic taste and the help to balance the flavor in the recipe. चलो आगे चलते हैं, लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following contains the oxalic acid. तो मैंने अभी बताया था ऑक्सैलिक Acid मेनली जो आपका पाया जाता है वो किसमें पाया जाता है, ये पाया जाता है आपका स्पाइनिच में, ठीक है ना। जैसे विनेगर में होता है तो इसमें एसिटिक Acid होता है, एसिटिक Acid. ग्रेप्स में आपका जो होता है टार्टरिक Acid होता है, टार्टरिक, टार्टरिक अभी बताया था मैंने। और जो आपके टैमरिंड होती है उसमें भी यही होता है आपका। स्पाइनेच में हो गया और टमाटो हो गया, उसमें भी आपका क्या टमाटो। कर्ड में होता है लैक्टिक Acid, दूध का प्रोडक्ट है ना तो इसमें लैक्टिक Acid होता है आपका। और शुगर कौन सी होती है, लैक्टोज। चलिए पढ़ लेते हैं, लिखा हुआ है many leafy green plants contain the oxalic acid. मैंने बताया था अगर ऑक्सैलिक Acid की बात आएगी और उसने ग्रीन प्लांट की बात करें तो ऑक्सैलिक लिख देना सीधे। Spinach contain the oxalic acid, oxalate is another name of the oxalic acid. The essential nutrients like the calcium and the iron are absorbed by the oxalic acid. तो इनमें क्या होता है, कैल्शियम भी होता है, आयरन भी होता है। आप जानते हैं कि जो आपके क्या होते हैं ग्रीन लीव्स होती हैं वो आयरन क्या होती है, इनरिच होती हैं, उनमें आयरन की मात्रा काफ़ी अच्छी होती है, कैल्शियम की भी होती है। In plants and the plant based foods the concentration of the oxalic acid is low. याद रखना कि जो आपके क्या होते हैं प्लांट बेस्ड जो आपके फूड होते हैं उनमें ऑक्सैलिक Acid कैसे होता है आपके लो होते हैं। Oxalic acid is organic compound, oxalic acid is white in crystalline solid form. Uh, it is mixed with the water, then it form the colorless solution in the water. It is the simplest uh, dicarboxylic acid. To remove the tarnish or the link ink stains. हाँ, एक चीज याद रखना कि जो आपका टर्निश है इंक स्टेन को अगर हटाना है तो उसके लिए ऑक्सैलिक Acid का इस्तेमाल किया जाता है। For laundry purpose removing the calcium It is used. Laundry में जो आपका होता है ना, कपड़े जब आपके खराब हो जाते हैं वहाँ पे भी ऑक्सैलिक Acid यूज़ किया जाता है। विनेगर की बात करें, vinegar typically contain the five to eight percent acetic acid. मैंने बताया था टेन परसेंट से कम ही आपका क्या रहता है, विनेगर में क्या होता है आपका एसिटिक Acid पाया जाता है। नेक्स्ट लिखा tartaric acid and the malic acid. तो ये मेजर एसिड्स होते हैं जैसे ग्रेप्स जूस के। तो मैलिक Acid आपका किसमें पाया जाता है? मैलिक आपका तो एप्पल में पाया जाता है। नेक्स्ट आता है the curd is produce due to the presence of the reaction between the lactic acid bacteria, lactobacillus जिसे बोला जाता है, और मिल्क प्रोटीन होता है जो आपका कैसिन। चलिए आगे चलते हैं। तो ये हो गया आपका यहाँ पे ये टॉपिक समाप्त। आ, इसका जो पीडीएफ है मैं टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप दोनों में शेयर कर दूंगा। यूट्यूब में अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लीजिए। उससे होगा क्या, जितनी वीडियो मेरे द्वारा बनाई जाएंगी उसका नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता जाएगा। अगर वहाँ से मिस होता है तो आपको टेलीग्राम ग्रुप में, व्हाट्सएप ग्रुप में, जहाँ भी आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं, और फेसबुक में, वहाँ पर आपको क्या नोटिफिकेशन मिल जाएगा। फेसबुक पे नोटिफिकेशन लेने के लिए, फेसबुक पे हमारे साथ कनेक्ट होने के लिए या कनेक्ट करने के लिए हमसे आपको हमारे पेज Concept Academy को लाइक करना होगा। उसके अलावा आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।